पूर्प महिला थाने की पुलिस ने मौके पर जेल रोट क्षेतर के एक घर से 33 वर्षिय शर्मिष्ठा चटर जी का लटका हुआ शब सुभे 7 बजे बरामत किया। घटना से इलाके में हरकम मच गया है। जेल रोट अगरतला में दिवंगत बिरेंदर चटर जी की बेटी शर्मिष्ठा चटर जी को पढ़ाय के बाद भी नौकरी नहीं मिली। उसके दोस्त और परिचीत नौकरी और खुशी से वेवाहिक जी बन जी रहे हैं। लेकिन शर्मिष्ठा के नसीब में वो भी नहीं हासिल हुआ। तब से वे मानसिक अपसाथ से जूच रहे थे। परिवार में उसकी मा को पैंशन मिलती है। उस पैंशन से दो लोगों का परिवार अच्छा चल रहा था। लेकिन बेटी शर्मिष्ठा कई महीनों से मानसिक विमारी से पीरित थी। उसकी मा उसकी देख भाल कर रही थी। लेकिन आज सुभे उसके परिवार वालों ने उसका अलट का हुआ शब देखा। पूर्वी महीला थाने को दी गई रिपोर्ट। पूर्वी महीला पुलिस निरिक्षक मीना देवर्मा के साथ मौके पर पुलिस पहची और जान शिरू की। शर्मिष्ठा चेटर जी की बरिबहन ने मीडिया को घटना के बारे में बताया। तुम्होर्शीक्षक मानुषीक्षक मानुषीक्षक रिपाजी बताया। छुआ को मौनळ॒ गलत आज की। शर्मिषा आफ्ट वहाएँ सब्सेलने का सामच औरा जे बरिबाशी डऺधा-मलेल्य। आर कुनु कि चुने वए धन मेंटले डिप्रेशन रुषूद। लेरे तमकी प्राइशों में डिप्रेशन थाकतो हुए। डिप्रेशन थाकतो बोलते धुए। द्वार्ना माजवदी डागदे तो भात खेतो तो अंशे को मात मीखेल हुए। महिला थानी की पुलीस ने शब को बरामत कर पोस्ट मॉर्टम के लिए जीबे स्पताल के मुर्दा घर भेज दिया है।